हेलो फ्रेंड्स, vardhan academy में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग सुपर टेट की जो क्लासेस हिंदी की चल रही हैं उसमें आज की वीडियो में हम लोग सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे और चैप्टर का नाम है शब्द रचना तथा वाक्य रचना। ठीक है, इससे पहले हम लोग वर्णमाला पढ़ चुके हैं और ये हमारा दूसरा यहाँ पर चैप्टर है और यहाँ पे कोशिश की गई है कि एक भी क्वेश्चन आपका शब्द और वाक्य से यहाँ पर आपका ना छूटे। ठीक है, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, मुश्किल से बीस से पच्चीस मिनट की वीडियो होगी और आप लोग अच्छे से इसको पढ़िए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ तुरंत आप लोग पढ़िए, जब भी आपके पास समय हो तो अच्छे से इसको पढ़िए और एक कॉपी पेन लेके बैठा करिए, जो इंपॉर्टेंट चीज़ लगे उसको ऊपर टाइटल डाल दीजिए शब्द रचना तथा वाक्य रचना और नीचे पॉइंट के रूप में आप लिख लिया करिए, जिससे आपका अच्छे से तैयार हो जाए। ठीक है, कोई भी चैप्टर आपका हो, अगर आप लोग थोड़ा सा लिखते रहेंगे तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो के लास्ट में अगर आपको इसमें कोई भी कमी लगे तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं कि सर यहाँ पर ऐसी ऐसी दिक्कत थी। हालांकि मैंने ये कोशिश की है कि शब्द रचना और वाक्य रचना से कोई भी परीक्षा हो जिसमें शब्द और वाक्य से क्वेश्चन आएगा, अगर आप इसको सही से पढ़ लेंगे तो उम्मीद है आपका एक भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए फालतू की बकवास ना करते हुए आगे जो हम लोगों का मेन चैप्टर है उस पर ध्यान देते हैं। तो सबसे पहले देखिए शब्द, शब्द क्या है। देखिए क्या है, अक्षर अथवा अक्षरों से निर्मित सार्थक एवं स्वतंत्र ध्वनि अथवा ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं। ठीक है, अक्षर के बारे में पिछली वर्णमाला में हम लोग अच्छे से पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो ध्वनि और समूह को शब्द कहते हैं। ठीक है, और तो जैसे मैं, रोटी, नगर आदि, ये सब क्या है, ये सारे क्या है, शब्द हैं। ठीक है, शब्द भेद, शब्दों के भेद चार आधार पे किए जाए जाते हैं, चार आधार पे किए जाते हैं। पहला है देखिए अर्थ के आधार पे, दूसरा है यहाँ पे व्युत्पत्ति तथा रचना के आधार पे, फिर है उत्पत्ति के आधार पर, और लास्ट में है आपका शब्द शक्ति के आधार पर। ठीक है, तो इस तरीके से सारे पार्ट यहाँ पर दिए गए जिससे एक भी क्वेश्चन आपका गलत ना हो। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले तो शब्द भेद, शब्दों के भेद चार आधार पर किए गए। पहले आधार है अर्थ के आधार पर। अर्थ के आधार पर शब्दों के दो भेद होते हैं, एक सार्थक एक निरर्थक। ठीक है, सार्थक और निरर्थक दो आधार होते हैं। तो सार्थक पहले देख लेते हैं। जिन शब्दों का कुछ अर्थ होता है सार्थक शब्द कहलाते हैं, मतलब जिनका कुछ अर्थ निकलता है। ठीक है, जैसे घर है, विद्यालय है, मैं है, आप है, पानी इत्यादि, ये सब क्या है, सार्थक है। ठीक है, जिनका कोई अर्थ, सीधी सार्थक मतलब सा प्लस अर्थ, ठीक है, जिनका अर्थ निकल रहा हो, ठीक है, अर्थ के साथ जो शब्द हो। निरर्थक शब्द कैसे होते हैं, जिन शब्दों का कोई अर्थ नहीं होता निरर्थक कहलाते हैं। जैसे धम्म, फटाफट, टन, चटाचट आदि, ये सब कैसे हैं, ये निरर्थक शब्द है। मतलब धम, एकदम धम की आवाज़ आई, इसका कोई अर्थ है, लेकिन ये क्या होते हैं, निरर्थक शब्द होते हैं। ठीक है, कुछ निरर्थक शब्द ऐसे भी होते हैं जो सार्थक शब्दों के साथ प्रयुक्त होकर सार्थक हो जाते हैं। कुछ ऐसे निरर्थक शब्द होते हैं जो सार्थक शब्दों के साथ प्रयुक्त होकर सार्थक हो जाते हैं। जैसे ठीक ठाक, जैसे ठीक तो सार्थक है और फिर ठाक ये क्या निरर्थक है। काम धाम, धाम का कोई मतलब थोड़ी ना है, काम का मतलब है, लेकिन इसके साथ ये यूज हो जाता है। खाना वाना, घड़ी की टिक टिक, ठीक है, घड़ा टन से बज गया, तो टन जो है ये निरर्थक शब्द है, लेकिन यहाँ पर इसके साथ आ गया घड़े के साथ, तो यहाँ पर ये सार्थक हो गया। ठीक, व्युत्पत्ति। अब देखिए दूसरा प्रकार है व्युत्पत्ति या रचना के आधार पर शब्दों के भेद। तो व्युत्पत्ति के आधार पर रूढ़ शब्द, ठीक है, रूढ़ शब्द, यौगिक शब्द और योग रूढ़। ठीक है, तो पहले रूढ़ शब्द देख लेते हैं कौन से होते हैं। बहुत अच्छे से समझिएगा, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। जो शब्द किसी अन्य शब्दों के योग से नहीं बनते हैं, इनका खंड करने पर उनका कोई अर्थ नहीं निकलता है, जैसे आम, हाथ, कान, कलम इत्यादि। अब देखिए इनका क्या है, किसी अन्य शब्द से मिलके ये नहीं बनेंगे। आम है, हाथ है, कान है, और अब आम लिखा है, इसमें से आ हटा दीजिए, सिर्फ माँ का क्या अर्थ है, कोई अर्थ ही नहीं रहेगा। कलम है, मा का हटा दीजिए, लम का कोई मतलब नहीं, मतलब कोई शब्द किसी चीज़ से मिलके नहीं बनते हैं। ठीक है, तो ये सब क्या होते हैं, रूढ़ शब्द होते हैं। ठीक है, जो अपने आप में एक मतलब हो, कोई दिक्कत, मतलब किसी से मिलके जुड़ के ना बने। ठीक है, फिर देखिए यौगिक शब्द कौन से होते हैं, जो शब्द शब्दों के योग से बनते हैं तथा जिनका खंड किया जा सकता है, जैसे विद्यार्थी, विद्या, ये समझ लीजिए जिसमें संधि हो सके, संधि विच्छेद हो सके। विद्यार्थी है, इसको क्या कर लिख सकते हैं, विद्या प्लस अर्थी। ठीक है, छात्रावास छात्र प्लस आवास। ठीक है, विश्वविद्यालय, एक तरफ विश्व कर दो, एक तरफ विद्यालय, तो ये यौगिक शब्द होगा। ठीक है, तो ये तो बहुत आसानी से समझ सकते हैं यौगिक शब्द। फिर होते हैं योग ऋण शब्द। ठीक है, ऋण कौन से होते हैं, जो किसी से जुड़ के नहीं बनते हैं। यौगिक कौन से होते हैं, जो दो शब्दों से मिलकर बनते हैं। और जो योग ऋण होते हैं उनके बारे में देख लीजिए, जो शब्द दो या दो से अधिक शब्दों के योग से बनते हैं पर अपना सामान्य अर्थ छोड़कर कोई विशेष अर्थ देने लगते हैं, जैसे पंकज, सॉरी, जैसे यहाँ पे देखिए पंकज। ठीक है, पंकज है, पंकज में क्या है, दो शब्दों से कैसे पंक और प्लस ज, दो से मिलके बना है। लेकिन देखिए पंक का अर्थ होता है कीचड़ और ज मतलब उससे उत्पन्न, लेकिन इसका जो अर्थ तीसरा निकलता है कमल। ठीक है, कमल। ठीक, इसी तरह का जलद है, जलद का मतलब होता है बादल। ठीक है, लंबोदर है, इसका मतलब होता है गणेश जी। तो ये सारे क्या हैं, योग ऋण शब्द होते हैं, इस टाइप के कितने जो भी आएंगे। ठीक है, अब देखिए उत्पत्ति के आधार पर शब्दों के भेद, ये कितने प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के होते हैं। सबसे पहले तत्सम शब्द, संस्कृत के वे शब्द जो ज्यों के त्यों हिंदी में प्रयोग किए जाते हैं। तो तत्सम शब्द कौन से होते हैं, जो संस्कृत से सीधे सीधे उठा के ले लिए गए, जैसे पुष्प, अग्नि, आम्र, मुख, फल आदि। ये सब क्या है, ये सारे तत्सम शब्द हैं। ठीक है, मतलब जैसे संस्कृत में सेम वहां से उठा के यहाँ रख दिए गए। तद्भव शब्द कौन है, संस्कृत से आए शब्दों से उत्पन्न हुए शब्द तद्भव कहलाते हैं, जैसे फूल है, आग है, हाथ है, आम है, ये सारे क्या है, ये सब तद्भव शब्द है। क्योंकि देखिए फूल जो है, ठीक है, फूल पुष्प कहा जाता है संस्कृत में, आग है अग्नि कहा जाता है, हाथ, ठीक है, आम, आम्र, तो इस तरीके से ये सारे तद्भव हैं। ठीक है, तो तद्भव शब्द क्या होते हैं, संस्कृत से आए शब्दों से उत्पन्न हुए शब्द तद्भव कहलाते हैं।
ठीक है, ज्यों के त्यों जो रखे जाते हैं वो होते हैं तत्सम। फिर होते हैं देशज शब्द। स्थानीय बोलियों या उपभाषाओं के आए से आए क्षेत्रीय शब्दों को देशज शब्द कहते हैं। जैसे बंगला के, बंगला भाषा के शब्द हैं भद्र, उपन्यास, टका, नितांत, ये सारे क्या हैं? बांग्ला भाषा के हैं। ये इसलिए मैंने यहाँ पे बांग्ला मराठी ये लिख दिया क्योंकि ये पूछ दिया जा सकता है कि ये किसका है। अगर थोड़ा सा टफ पेपर बना दिया जाए तो ये इस टाइप के क्वेश्चन टफ लगेंगे। मराठी में जैसे प्रगति है, लागू है, चालू है, बाड़ा है, बाजू है, ये सारे क्या है? देशज शब्द हैं। ठीक है, विदेशी शब्द कौन से होते हैं? जो शब्द विदेशी भाषाओं से ज्यों के त्यों अथवा परिवर्तित रूप में हिंदी में प्रयोग में लाए जाते हैं। ठीक है, ज्यों के त्यों, जैसे अरबी के देखिए क्या है, अदालत, औरत, ये देखिए ये इंडियन लैंग्वेज के नहीं है, तो ये सारे शब्द आप लोग देख सकते हैं। जैसे अरबी के हैं ये, जैसे अदालत है, औरत है, अमीर, अकल, इलाज, इस्तीफा आदि, ये हम लोग देखिए नॉर्मली बोलते रहते हैं, जबकि ये विदेशी भाषाओं के शब्द हैं। ठीक है, ये कहाँ के हैं? अरबी हैं। ये सारे शब्द क्या है? अरबी हैं। ठीक है, अदालत, औरत, ये सारे। फारसी के कौन से हैं? आदमी, खर्च, चाकू, चश्मा, गुलाब, मेहमान, किशमिश आदि, ये सारे क्या है? फारसी के शब्द हैं। ठीक है, हम लोग लेकिन जो लोग ये पढ़ते हैं उनको पता है, लेकिन नॉर्मली इंसान को ये नहीं पता, सबको ये लगता है ये हिंदी के शब्द हैं, जबकि हिंदी के नहीं है। ठीक है, तुर्की में कुर्ता, कुर्ता जो हम लोग बोलते हैं, कुर्ता, सुराग, बहादुर, तलाश, कूली, नाशपाती, ये सारे क्या तुर्की। जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। अंग्रेजी में अपील, टिकट, डिग्री, डॉक्टर, गिलास, पतलून, पब्लिक, जैसे इसमें कुछ नहीं है तो अंग्रेजी सीधे उठा लिए गए। फ्रेंच के हैं अंग्रेज, कूपन, कारतूस। चीनी है चाय और लीची। ठीक है, तो ये देखिए ये कुछ इंपॉर्टेंट थे इसलिए इनको यहाँ पे लिख दिया है। ठीक है, तो इससे आप लोग एक अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये होते हैं विदेशी शब्द। फिर आते हैं संकर वर्ण। दो भाषाओं के मिश्रण से बने शब्द संकर कहलाते हैं। उदाहरण के लिए रेल, ठीक है, प्लस गाड़ी। रेल देखिए दो भाषाएं जिसमें मिल रही हो, दो भाषाएं, जैसे रेल क्या है? अंग्रेजी शब्द है, और गाड़ी है हिंदी, तो ये हो गया संकर वर्ण, संकर वर्ण। ठीक है, तो रेलगाड़ी क्या होगा? संकर वर्ण। अरबी प्लस फारसी के हैं, जैसे गलत फहमी, नुकसानदेह, जालसाज, ये सब क्या है? अरबी प्लस फारसी। हिंदी प्लस अरबी के कौन से? इमामबाड़ा है, गुलाबी है, शराबी है आदि। हिंदी प्लस फारसी के हैं आवारापन, कलाबाजी, नोकझोंक आदि, ये सारे हिंदी प्लस फार, फारसी के हैं। हिंदी प्लस अंग्रेजी के हैं टिकट घर, जैसे देखिए टिकट अंग्रेजी का हो गया, हिंदी का हो गया घर। पॉकेट मार, पॉकेट अंग्रेजी का है, हिंदी का है मार। ठीक है, रेलगाड़ी, ये सारे इस तरीके से होगा। अब देखिए चौथा प्रकार कौन सा? शब्द शक्ति के आधार पर शब्दों में भेद। तो शब्द शक्ति के आधार पर तीन भेद होते हैं। वाचक अभिद्या जिसको बोलते हैं, ठीक है, जिन शब्दों का अर्थ सरलता से समझ में आ जाता है उनको वाचक कहते हैं।
जैसे घर, नगर, सड़क, फल, ये क्या है? वाचक है, ठीक है, जिनका आसानी से इनका अर्थ समझ में आ जाता है। फिर होते हैं लाक्षणिक, मतलब लक्षणा, ठीक है, वे शब्द जिसका सीधा शाब्दिक अर्थ ना लेकर प्रयोजनवश दूसरा अर्थ लिया जाता है, लाक्षणिक शब्द कहलाते हैं, ठीक है। फिर आते हैं व्यंजक या व्यंजना। व्यंजक वे शब्द होते हैं, देखिए बहुत ज़्यादा ये वाले शब्द नहीं पूछे जाते, लेकिन फिर भी मैंने बता दिया जिससे गलत ना हो, कभी भी आ जाए अगर। व्यंजक वे शब्द होते हैं जिनका ना वाच्यार्थ लिया जाता है और ना ही लक्ष्यार्थ। कोई चोर रात में अपने एक साथी से कहता है कि रात कितनी अंधेरी है, ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चन होते हैं, वो होते हैं व्यंजक में, ठीक है। फिर आता है रूपांतर के आधार पर शब्दों के भेद। इसमें दो होते हैं, दो भेद होते हैं रूपांतर के आधार पर, विकारी शब्द और अविकारी, ये बहुत पूछे जाते हैं, ठीक है। लिंग, वचन और कारक के कारण जिन शब्दों के रूपों में परिवर्तन होता है विकारी शब्द कहलाते हैं। जैसे विकारी शब्द तुम, वह, बालक आदि, ये क्या है? लिंग, वचन और कारक के कारण ये शब्द जो है इसमें परिवर्तन हो सकता है, ठीक है, ठीक है, तो ये होते हैं विकारी। फिर होते हैं अविकारी शब्द। जिन शब्दों के रूपों में लिंग, वचन और कारक के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होता है, वे क्या होते हैं? वो क्या कहलाते हैं? अविकारी शब्द। जैसे आगे, पीछे, ऊपर, नीचे, यहाँ, यद्यप इत्यादि, ये सारे क्या है? ये सारे अविकारी हैं। इनका लिंग, वचन, कारक से इनका कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। आप देखिए प्रयोग, प्रयोगाना, प्रयोगानुसार विकारी तथा अविकारी शब्दों के भेद देख लीजिए। विकारी शब्द और अविकारी शब्द। विकारी शब्द में संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया और विशेषण होते हैं। अविकारी शब्द में क्रिया, विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से ये विकारी और अविकारी को यहाँ पे बांट दिया गया है, ठीक है, आप लोग देख सकते हैं। फिर है शब्द। शब्द में सार्थक और निरर्थक, इस ये चार्ट भी मैं आपको एक बार दिखा दूं। शब्द में सार्थक और निरर्थक होते हैं। रचना के आधार पर रूढ़, यौगिक, योगरूढ़ होते हैं। उत्पत्ति के आधार पर तद्भव, तत्सम, देशज, विदेशज और संकर वर्ण होते हैं, ठीक है। शब्द शक्ति के आधार पर वाचक, लाक्षणिक, व्यंजन, विकार के आधार पर विकारी और अविकारी होता है, ठीक है। तो ये तो ऊपर हम लोगों ने ये बात कर ली थी। अब हम लोग देखेंगे वाक्य रचना को, ठीक है। ये शब्द हमारा कंप्लीट हो गया। एक भी उम्मीद है कि एक भी चीज़ इसमें छूटी नहीं होगी। अब देखिए अर्थ के अनुसार विशेष प्रकार के वाक्य होते हैं। अर्थानुसार वाक्य के निम्नलिखित आठ भेद होते हैं, ठीक है। तो ये अर्थ के अनुसार पे ये वाले हैं, अभी इनको पहले हम लोग करेंगे और फिर उसके बाद देखिए यहाँ पे वाक्य के भेद के बारे में पूरा ये लिखा हुआ है, साधारण, संयुक्त, मिश्रित, इनको भी हम लोग देखेंगे क्योंकि ये वाले ज़्यादा पूछे जाते हैं, साधारण, संयुक्त और मिश्रित वाक्य, ठीक है। तो स्टार्टिंग यहीं से है तो यहीं से स्टार्ट करते हैं, ठीक। तो ठीक है, वाक्य देख लेते हैं। अर्थ के अनुसार विशेष प्रकार के वाक्य, ठीक है। तो पहला क्या है, आठ भेद होते हैं, तो इसमें होता है विधानार्थक वाक्य, ठीक है, असर्टिव सेंटेंस, जिस जिस वाक्य में किसी बात का होना पाया जाता है, जैसे किशनलाल और रमेश चंद्र परीक्षा देने चले गए। इजी बहुत है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि अगर बता रहा हूँ तो सारी चीज़ें बता दूँ, ठीक है। ये अभी पूरा लेंदी एक तरीके से चल रहा है चैप्टर, जितने भी हो रहे हैं आपके, और जब आपका नोटिफिकेशन वगैरह आ जाएगा सुपर टेट का, फिर शॉर्ट नोट्स में होगी चीज़ें, तो जिससे आपकी कोई चीज़ छूटे ना, इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा रखा जा रहा है। निषेधार्थक वाक्य जो होते हैं, निगेटिव सेंटेंस जो होते हैं, जिस वाक्य में किसी बात के ना होने का बोध होता है, मैं किसी से लड़ाई मोल नहीं ले सकता, मतलब निगेटिव, ठीक है। आज्ञार्थक वाक्य होते हैं फिर, जिस वाक्य में आज्ञा, उपदेश अथवा आदेश का बोध होता है, शीघ्र जाओ वरना गाड़ी छूट जाएगी, ये क्या हो गया, ये इजी है लेकिन बता दिए मैंने। प्रश्नार्थक वाक्य मतलब इंट्रोगेटिव, जिस वाक्य में प्रश्न पूछा जा रहा हो, ठीक है, जैसे वह कौन है। फिर होता है इच्छार्थक वाक्य, जिस वाक्य से इच्छा या आशीष के भाव का बोध होता है, धनवान बनो, ठीक है, ये इच्छा है या आशीर्वाद। फिर है संदेहार्थक वाक्य, जिस वाक्य में संदेह का बोध हो, जैसे समीना मुझे भूल चुकी है, ठीक है, मतलब एक संदेह का एक बात यहाँ पे आ रही है। फिर होता है संकेतार्थक वाक्य, जिस वाक्य के से संकेत का बोध होता है, यदि तुम जयपुर चलो तो मैं भी चलूं, ये है संकेतार्थक वाक्य। फिर होता है विस्मयादिबोधक वाक्य, जिस वाक्य में विस्मयादि के भाव प्रकट हो, मतलब आश्चर्य प्रकट हो, जैसे आहा कैसा सुहावना मौसम है, ठीक है। तो ये हो गए आठ प्रकार के अर्थ के आधार पर। अब देखिए वाक्य खंड यहाँ पर, इसमें उद्देश्य विधेय, ठीक है। वाक्य के भेद क्या होते हैं, साधारण, संयुक्त और मिश्रित वाक्य। साधारण में कोई नहीं, संयुक्त वाक्य में होते हैं संयोजन, विभाजक, विकल्प सूचक, परिमाणबोधक। मिश्रित में होते हैं मुख्य उपवाक्य, आश्रित उपवाक्य, ठीक है। फिर आश्रित उपवाक्य में होते हैं संज्ञा उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य और क्रिया विशेषण उपवाक्य। ये थोड़ा सा यहाँ पे बता दिया, लेकिन मेन जो है वो चीज़ें हम लोग सिर्फ डिस्कस कर लेंगे, बाकी नहीं। उद्देश्य क्या है, जिसके विषय में कुछ कहा जाता है उसे सूचित करने वाले शब्द को उद्देश्य कहते हैं, मतलब सब्जेक्ट किसको कहते हैं, जिन लोगों को ना पता हो। जैसे लड़कियां खेलती है तो किसके बारे में बात हो रही है, लड़कियों के बारे में बात हो रही है, तो ये हो गया सब्जेक्ट। विधेय मतलब प्रेडिकेट क्या होता है, उद्देश्य करता है, जो कुछ कार्य करता है वह सब विधेय कहलाता है। जैसे मोहन खाना बनाता है तो उद्देश्य तो सब्जेक्ट तो मोहन हो गया, बाकी जितना बचा वो सारा विधेय हो गया, ठीक है, प्रेडिकेट। फिर होता है, अब देखिए वाक्य जो आ गए, साधारण, मिश्रित और संयुक्त। तो साधारण वाक्य क्या होता है, सिंपल सेंटेंस, जिस वाक्य में केवल एक ही कर्ता और एक ही समापिका क्रिया हो वह साधारण वाक्य कहलाता है। उदाहरण में मृदुला पुस्तक पढ़ रही है, ठीक है, इसमें कर्ता के साथ उसके विस्तारक विशेषण और क्रिया के साथ विस्तारक सहित कर्म एवं क्रिया विशेषण आ सकते हैं, ठीक है। अब जैसे इसमें मृदुला पुस्तक पढ़ रही है तो एक ही कर्ता है और एक ही समापिका क्रिया हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए मृदुला पुस्तक पढ़ रही है, ये एकदम साधारण वाक्य है, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, अब यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं, अच्छा बच्चा मीठा दूध अच्छी तरह पीता है, अच्छा बच्चा मीठा दूध अच्छी तरह पीता है, ये इसमें नोट जो है उसका एक उदाहरण दिया गया है, ठीक। संयुक्त वाक्य कंपाउंड सेंटेंस क्या होता है, दो या दो से अधिक साधारण वाक्य जब समुच्चय बोधक पर, किंतु, और या आदि से जुड़ जाते हैं तो वे संयुक्त वाक्य कहलाते हैं। जैसे ठंडी हवा चल रही थी इसलिए मैं जल्दी ना उठ सका, ठीक है, जिसमें ये सारे सब लग जाएं, ठीक है, समुच्चय बोधक चीज़ें लग जाएं, जैसे पर, किंतु, और, इसलिए, या, ये सारी चीज़ें जिसमें भी लग जाएं वो सारे होते हैं। एक पहचान है संयुक्त वाक्य की, ठीक है। ये चार प्रकार के होते हैं संयुक्त वाक्य। संयोजक, जब एक साधारण वाक्य दूसरे से जुड़ता है, साधारण या मिश्रित वाक्य से संयोजक अव्यय द्वारा जुड़ा होता है, जैसे गीता गई और सीता आई, तो देखिए सीधे सीधे जुड़ गया। फिर होता है विभाजक, ठीक है, जब साधारण अथवा मिश्र वाक्यों का परस्पर भेद या विरोध का संबंध रहता है, जैसे वह मेहनत तो बहुत करता है पर फल नहीं मिलता, तो यहाँ पर विरोध भी हो रहा है, ठीक है, लेकिन यहाँ पे पर के द्वारा यहाँ पे जुड़ रहा है, ठीक। फिर होता है विकल्प सूचक, जब दो बातों में से किसी एक को चुनना हो, जैसे चाहे वहां जाओ चाहे बाजार जाओ, तो ये यहाँ पर भी हो गया। परिमाण बोधक में रिजल्ट इंडिकेटर, इसमें क्या, जब एक साधारण वाक्य दूसरे साधारण या मिश्रित वाक्य का परिणाम होता है, आज मुझे बहुत काम है इसलिए मैं तुम्हारे पास नहीं आ सकूँगा, देखिए इसमें इसलिए से यहाँ पे जुड़ा हुआ है, ठीक है, तो ये सारी पहचान है। फिर संयुक्त वाक्य हमारा कंप्लीट हो गया। अब लास्ट हमारा बचा है मिश्रित वाक्य, ठीक है, मिश्रित वाक्य जो भी है, ठीक है, मिश्रित वाक्य को देख लेते हैं बस। कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, जब किसी विषय पर पूर्ण विचार प्रकट करने के लिए कई साधारण वाक्यों को मिलाकर एक वाक्य की रचना करनी पड़ती है, तब ऐसे रचित वाक्य ही मिश्रित वाक्य कहलाते हैं। इन वाक्यों में एक मुख्य उपवाक्य होता है, मेन क्लॉज होता है, और एक अथवा अधिक आश्रित उपवाक्य होते हैं जो समुच्चय बोधक से जुड़े होते हैं, मतलब कई सारे, जैसे जो मेहनत करता है वह फल पाता है, ठीक, आश्रित उपवाक्य है और यहाँ पे मुख्य उपवाक्य इधर साइड में है, ठीक है। मालूम होता है कि आज वर्षा होगी, तो इस तरीके से जहाँ की समुच्चय बोधक है, ठीक है, की जो है वो समुच्चय बोधक है। ये तीन प्रकार के होते हैं, जैसे संज्ञा उपवाक्य जो होता है, ठीक है, जब आश्रित उपवाक्य किसी संज्ञा अथवा सर्वनाम के स्थान पर आ जाता है तब वह संज्ञा उपवाक्य कहलाता है। उदाहरण के लिए, वह चाहता है कि मैं यहाँ कभी ना आऊँ, ठीक, तो यहाँ पर जो कि मैं यहाँ कभी ना आऊँ, ये संज्ञा उपवाक्य हो गया। फिर हो गया विशेषण उपवाक्य, इसमें जो आश्रित उपवाक्य मुख्य उपवाक्य की संज्ञा शब्द अथवा सर्वनाम शब्द की विशेषता बतलाता है वह विशेषण उपवाक्य कहलाता है, ठीक। जैसे जो घड़ी मेज पर रखी है वह मुझे पुरस्कार स्वरूप मिली है, तो यहाँ पर विशेषण उपवाक्य हो गया, इसलिए यहाँ पर ये हो जाएगा। <clears throat> लास्ट में है क्रिया विशेषण उपवाक्य, ठीक, ये लास्ट है, ठीक। इसमें जब आश्रित उपवाक्य प्रधान उपवाक्य की क्रिया की विशेषता बतलाता है तब वह क्रिया विशेषण उपवाक्य कहलाता है। इसमें जब वह मेरे पास आया तब मैं सो रहा था, ये क्या हो गया, क्रिया विशेषण उपवाक्य। तो इस तरीके से आपके जो शब्द और वाक्य हो गए। अगला जो चैप्टर हमारा होगा वो होगा उपसर्ग प्रत्यय और विराम चिन्ह। देखिए ये उपसर्ग प्रत्यय एक साथ आते हैं, विराम चिन्ह इसलिए जोड़ दिए क्योंकि छोटा सा था, फिर उसको अलग से पढ़ाने के लिए मुश्किल से दो तीन मिनट की वीडियो बनती, तो मैंने सोचा उसको उसी में ऐड कर दूं, ठीक है, जिससे आप लोगों का समय भी बचेगा और कम समय में ज़्यादा चीज़ें यहाँ पे कंप्लीट हो जाएंगी, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, ठीक है, और अगर कोई कमी लगे तो वो बात भी आप लोग बताइएगा। मैंने पूरी कोशिश की है कि एक भी क्वेश्चन यहाँ से आपका छूटे ना। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।